Sum of all root of the equation ठीक है रूट निकालने से पहले क्या करेंगे? This should be greater than zero this should be greater than zero this should be greater than zero ये बात बच्चों को एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है? जो हमारा डाटा आएगा उससे मैच कर लेंगे कि कौन ज़ीरो ग्रेटर देन नहीं आ रहा तो आंसर गलत हो जाएगा। अच्छा दूसरी बात ये कि जब प्लस होता है बेस सेम होता है तो मल्टीप्लाई होता है। ये बच्चों को अब तक से आ ही गया होगा। X minus one x plus two upon three x minus one equal to log two. तो बेस सेम है तो सब कुछ अंदर वाला पार्ट भी सेम ही होगा। तो x minus one into x plus two equal to this equal to four मतलब ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स माइनस फोर। इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या आएगा? X square plus x two x minus x minus two बराबर ट्वेल्व एक्स माइनस फोर। इसको सॉल्व किया अपन तो x square plus twelve x है और इधर आया तो माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस इलेवन एक्स, ठीक, माइनस इलेवन एक्स, और इसकी बात करूँ तो ये प्लस टू बराबर ज़ीरो आ रहा है, ठीक। एक बार फिर से डाटा को देख लेते हैं, कोई मिस्टेक तो नहीं है। X minus one into multiply में एक्स प्लस टू है, तो यहाँ से x square minus okay okay एक डाटा मिस्टेक लग रहा है, एक्स स्क्वायर टू एक्स नहीं सही है, एक्स स्क्वायर टू एक्स और माइनस एक्स, एक्स हो जाएगा माइनस टू, ठीक है, अपॉन में कितना है log two three x minus one, ठीक है, और लॉग टू फोर था तो बेस में इक्वल टू फोर को बराबर कर दिए, ओके जा रहे हैं कोई mistake, log two x minus one x plus two, जब भी थोड़ा डाटा इधर हुआ करे तो एक बार चेक कर लिया करेंगे। एक्स प्लस टू नीचे कितना आ जाएगा three x minus one equal to log two four है, x minus one x plus two four उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि सब कुछ सेम है, तो ट्वेल्व एक्स माइनस फोर है, सही, तो x square plus x minus two बराबर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अपने को sum of all the root of the equation पूछ रहा है, ठीक है, तो लेकिन sum of root of equation पूछ रहा है तो मुझे ये पता नहीं है कि दोनों रूट इसको सेटिस्फाई करने क्या, ये बोल रहा है वन से बड़ा, वन से बड़ा होगा तो इसका भी डाटा सेटिस्फाई होगा, मतलब x की वैल्यू वन से बड़ी होनी चाहिए, कुल मिला के ये बोल रहा है। तो यहाँ से देख लेते हैं, सम ऑफ रूट किसी का यदि x1 one plus x two किसी का ग्यारह हो और प्रोडक्ट ऑफ रूट टू हो, तो कोई रूट छोटा हो सकता है क्या वन से? आ, नहीं हो सकता, ठीक है। तो अपने से डायरेक्टली क्या पूछा है, सम ऑफ ऑल रूट, तो ठीक है x square minus eleven x plus two equal to zero, क्योंकि वो फैक्टराइज होने वाला है नहीं, इज द रिक्वायर्ड. आइए।